आज हम जानेंगे कि क्यों ये कहा जाता है कि मोक्ष में अनंत सुख है। जब मोक्ष में सिद्धों के शरीर ही नहीं होता तो अनंत सुख कहाँ से आता है, कहाँ से मिलता है, क्यों ऐसा कहा जाता है, इस बारे में जानेंगे। तो जिसका अंत दुख में न हो और जो हमेशा सुख रूप हो उसे सच्चा सुख कहते हैं। सच्चा सुख स्वाधीन है, सहज है और स्वयं का स्वभाव है। जैसे गन्ने का स्वभाव मीठा है और नीम का स्वभाव कड़वा है, उसी तरह आत्मा का स्वभाव ही सुख है। कर्म के रजकण आत्मा को विभाव दशा में ले जाते हैं, इसीलिए दुख उत्पन्न होता है। जहाँ कर्म नहीं बचे वहाँ शुद्ध आत्मा ही है, वहाँ सुख ही सुख है, क्योंकि सुख तो आत्मा का अविनाशी गुण है। आत्मा के स्वभाव का एक समय मात्र का भी अनुभव सहज सुख का ज्ञान कराता है। मोक्ष में स्थित कर्म रहित आत्मा यानी सुख का प्रकाश पुंज या सुख का ढेर। तो आज का प्रश्न है कि जैन साधु के वेश में मुक्त होना सिद्धों का कौन सा प्रकार है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।